Hello friends, welcome to Shashi blogs. Friends, आज से हम लोग खुशी खुशी, कैसे खुशी खुशी RRB Group D Exam का क्वेश्चन सीरीज चालू कर रहे हैं। तो क्वेश्चन सीरीज में क्या होगा, क्वेश्चन सीरीज में क्या कहने का मतलब, तो क्वेश्चन सीरीज का कहने का मतलब है कि इसमें हम लोग क्वेश्चन देखेंगे और उसका आंसर देखेंगे, क्विक रिवीजन करेंगे, यानी क्वेश्चन और उसका आंसर, और वो टॉपिक वाइज टॉपिक जैसे और सब्जेक्ट वाइज सब्जेक्ट देखेंगे। तो कैसे देखेंगे, जैसे देखिए सबसे पहले हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं General Science यानी कि सामान्य विज्ञान का क्वेश्चन। इसमें टोटल कितने क्वेश्चन देखेंगे, तो अभी तो फिलहाल हम 250 यानी अढ़ाई सौ क्वेश्चन हम टोटल देखेंगे। और ये टोटल आज ही देख जाएंगे क्या एक ही वीडियो में? नहीं, एक वीडियो में नहीं, एक वीडियो में 20 से 25 के बीच क्वेश्चन रहेगा और वो 10 से 15 मिनट के बीच वो वीडियो समाप्त हो जाएगा। यानी कि आप लोगों का एक ये टेस्ट सीरीज के रूप में वीडियो है, समझे। तो ये सामान्य विज्ञान हम लोग क्यों स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि सामान्य विज्ञान यानी कि General Science हम लोगों को जो सिलेबस में है तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने रहेंगे, 25 रहेंगे, और मार्क्स कितने, 25। तो एकदम मतलब ये तो मतलब है, समझे, ग्रुप डी एग्जाम के लिए, तो इसलिए इसको हम लोग निगलेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो इसमें हम लोगों को सामान्य विज्ञान में ये, अगर आप हमारे साथ लास्ट तक बने रहिएगा ना, तो आपको हम चैलेंज देते हैं कि 25 में मैक्सिमम से मैक्सिमम हम स्कोर करा पाएंगे आपको, क्योंकि ये 250 ही क्वेश्चन नहीं करा पाएंगे। इसके साथ 250 10 से 12 वीडियो में हम पूरा क्लियर कर देंगे। उसके बाद फिर से थ्योरी पढ़ाएंगे, फिर नया क्वेश्चन जो इस मतलब 250 के अलावा भी क्वेश्चन है, 25 क्वेश्चन है, तो ये जरूरी है जो 250 क्वेश्चन से ही पूछा जाएगा। हाँ, इससे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ऐसा नहीं है कि जिससे नहीं आएंगे, बहुत सारे ये जितना भी 250 क्वेश्चन है वो एकदम भी भी आई है। ओके, तो उसके बाद हम थ्योरी कराएंगे। पहले अभी स्टूडेंट का डिमांड था कि सर पहले क्वेश्चन सीरीज कराइए, उसके बाद जब जरूरी हो तो हमें वो थ्योरी करवाइएगा, तो हम थ्योरी भी करवाएंगे। चलिए खुशी खुशी क्या करना है, 25 नंबर का है, ओके, तो ध्यान देना है, खुशी खुशी क्या करना है, खुशी खुशी क्वेश्चन सीरीज स्टार्ट करना है। तो आज से हम लोग देखते हैं क्वेश्चन सीरीज को। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहले जीव विज्ञान, जीव विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? ऑप्शन दिया हुआ है लैमार्क, अरस्तु, हिपोक्रेटस, ग्राहम। तो इसका आंसर क्या होगा? चलिए आंसर दीजिए आप लोग, आंसर मन में सोचिए, 5 सेकेंड देता हूँ, 5 4 3 2 1। चलिए आंसर दीजिए। तो इसका आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा बी फॉर बॉम्बे, यानी कि अरस्तु। Next slide please, next slide.
नेक्स्ट स्लाइड में क्या बोला है, चिकित्सा शास्त्र के जनक कौन है, यानी चिकित्सा शास्त्र के जनक कौन है। ऑप्शन क्या दिया है, हिपोक्रेटस, लैमार्क, केपलर, अरस्तु। तो वो चलिए इसका आंसर दीजिए, five four three two one. चलिए आंसर दीजिए। तो इसका आंसर, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, आप लोग सोच लीजिएगा मन में आंसर क्या होगा। एकदम ये रिवीजन कोर्स है, ये आपको आंसर देना है। तो क्या है इसका आंसर हो जाएगा क्या, ए फॉर आगरा। आगरा। चिकित्सा चिकित्सा शास्त्र का जनक कौन है, तो हिपोक्रेटस है। ओके, कौन, A for Agra, Hippocrates. Next slide please, next question, next question में देखिए, वनस्पति विज्ञान के जनक कौन माने जाते हैं। इसका ऑप्शन देखिए, A Lamarck, B Kepler, C Hippocrates और डी थियोफ्रेस्टस थियोफ्रेस्टस। तो इसका चलिए आंसर दीजिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी फॉर दिल्ली, यानी थियोफ्रेस्टस। ओके, तो वनस्पति विज्ञान का जनक कौन है, थियोफ्रेस्टस। एकदम याद रखिएगा, एकदम वीवीआई वीवीआई सब क्वेश्चन है। जीव विज्ञान का कौन है, तो ये हो जाएगा बी, बी फॉर बॉम्बे, यानी कि अरस्तु। और उसके बाद देखिए सेकेंड क्वेश्चन क्या था, चिकित्सा चिकित्सा शास्त्र के जनक कौन है, तो इसका आंसर क्या होगा, ए फॉर हिपोक्रेटस। एकदम दिमाग में बैठा लीजिएगा, अगर गलत किए हैं तो रट जाइएगा ये, समझे। उसके बाद देखिए ध्यान से देखिएगा, वनस्पति विज्ञान के जनक कौन माने जाते हैं, तो इसका आंसर क्या है, D for Delhi Theophrastus. Okay, उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। नेक्स्ट, रसायन विज्ञान के जनक कौन कौन है, इसका ऑप्शन दिया है ए में हिपोक्रेटस, बी में थियोफ्रेस्टस, सी में लेवोजियर और डी में केपलर। तो इसका आंसर क्या होगा, चार का आंसर। चलिए आंसर दीजिए, आप लोग मन में सोचिए और आंसर अपने आप निकालिए। तो क्या होगा आंसर, इसका आंसर होगा सी फॉर चेन्नई, यानी कि लेवोजियर। क्या होगा, लेवोजियर। ओके, तो नेक्स्ट स्लाइड पर नेक्स्ट क्वेश्चन, गैसों का विसरण के नियम का प्रतिपादन किसने किया, तो चलिए इसका आंसर ऑप्शन देखते हैं, A Graham, B Kepler, C Einstein और डी डार्विन। तो चलिए इसका आंसर दीजिए। तो इसका आंसर क्या होगा, मन में सोचिए और बताइए। मतलब एकदम लगना चाहिए जहाँ क्लास, जहाँ पे आप मान लीजिए रूम में पढ़ाई कर रहे होंगे तो वहाँ लगना चाहिए जो क्लास चल रहा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा पाँच का, ए फॉर आगरा, क्या हो जाएगा, ग्राहम। ओके, तो उसके बाद नेक्स्ट स्लाइड में इसका आंसर क्या होगा, A for Agra. Next slide please, next slide. E equal to M C square का समीकरण किसके द्वारा दिया गया, तो E equal to M C square का समीकरण ए, ए, इसका ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है Galileo, B Newton, C Darwin और डी आइंस्टीन। चलिए इसका आंसर दीजिए, आंसर मन में सोचिए और दीजिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी फॉर दिल्ली, यानी कि आइंस्टीन। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा छह का? इसका आंसर हो जाएगा डी आइंस्टीन। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, जड़त्व के नियम की खोज किसने की? तो इसमें फंसा देगा, इसमें फंस जाते हैं लोग, क्योंकि क्या टिक, देखिए पहले इसका ऑप्शन देख लेते हैं। जड़त्व के नियम का खोज किसने की? न्यूटन, केपलर, डार्विन और डी में गैलीलियो। तो इसका जो है वो लोग फंस जाएंगे, तो इसमें ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी फॉर दिल्ली। कौन सा? गैलीलियो, गैलीलियो, समझे। और उसके बाद देखिए ये लोग का ज़्यादा न्यूटन मार के आ जाएंगे, ये गलत है, गलत है, और ये कौन सा सही है? तो D for Delhi. Okay, next देखते हैं, नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने दिया? इसका ऑप्शन देखते हैं, A Lamarck, B Graham, C Darwin और डी, डी न्यूटन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आठ का, आठ का आंसर हो जाएगा सी, सी फॉर चेन्नई, यानी कि Darwin. Okay, next slide, next slide में देखते हैं, विकास के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो इसका ऑप्शन देखते हैं, ए चार्ल्स डार्विन, बी अरस्तु, सी वाटसन और डी लियो, लियोजियर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नौ का आंसर क्या हो जाएगा? ए फॉर आगरा, यानी कि इसका चार्ल्स डार्विन किया था। विकास के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? Charles Darwin. देखिए अभी हम क्वेश्चन सीरीज करा रहे हैं और इसमें आप लोगों को आंसर, इसमें केवल आंसर दीजिए, इस सब का जो थ्योरी है हम आप लोगों को जब ये 250 क्वेश्चन करा देंगे ना, उसके बाद डिमांड था स्टूडेंट का जो सर पहले क्वेश्चन सीरीज कराइए, जो हम लोग बहुत दिनों से ये मतलब साइंस सामान्य विज्ञान का अध्ययन कर रहे हैं, जो क्वेश्चन अभी चाहिए तो हम पहले क्वेश्चन करा देते हैं। और जो लोगों को ये जो नहीं बन रहा है तो उनके लिए टेंशन लेने का कोई ज़रूरी नहीं है। दस, दस वीडियो फिजिक्स, पंद्रह वीडियो बायोलॉजी और दस वीडियो केमिस्ट्री, सामान्य विज्ञान टोटल हम थ्योरी मतलब कंप्लीट करा देंगे इसके बाद। ओके, तो चलिए खुशी खुशी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट, अनुवांशिकी, अनुवांशिकी शब्द का उच्चारण सर्वप्रथम किसने किया? तो इसका ऑप्शन देखते हैं, ए फॉर, ए फॉर क्या, A Mendel, B Darwin, C Johannsen और डी वाटसन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर क्या है? डी फॉर दिल्ली, यानी कि वाटसन हो जाएगा। ओके, उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, सबसे पहले जीन शब्द का प्रयोग किसने किया? तो इसका ऑप्शन देखते हैं, ए मेंडल, बी क्या है केपलर और सी, सी क्या है जोहानसन और डी डार्विन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा C, C for Chennai Johannsen, यानी कि जिन शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? तो जोहानसन ने किया, याद रख लीजिएगा एकदम। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जीन कहाँ अवस्थित होता है? ओके, तो इसका ऑप्शन देखते हैं, गुणसूत्र में, लाइसोसोम में, ए, लाइब, राइ, राइब, राइबोसो, जो राइबोसोम में, प्लीहा में। तो इसका करेक्ट आंसर दीजिए। तो बारह का जो करेक्ट आंसर हो, हो जाएगा वो क्या होगा? ए फॉर आगरा, यानी कि गुणसूत्र में। जिन कहाँ अवस्थित रहता है? गुणसूत्र में। ओके, और ग्यारह का क्या आंसर दिए थे हम लोग? ग्यारह का C Johanson. Okay, next question, next question में देखिए, खून का रंग ए, रंग लाल किसके कारण से होता है? इसका ऑप्शन देखिए, ए में हिपेरिन दिया है, बी लोहा दिया है, सी ऑक्सीजन दिया है और डी हीमोग्लोबिन। ये तो बच्चा बच्चा जानता है, सब सारे स्टूडेंट इसका आंसर जानते हैं। चलिए आंसर दीजिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एकदम सही, सही सोच रहे हैं, क्या है? हीमोग्लोबिन। ओके, तो तेरह का option D for Delhi, haemoglobin. Next, next question, next question, haemoglobin किसका यौगिक है? तो इसका ऑप्शन देखते हैं, नाइट्रोजन, प्रोटीन, लोहा, हिपेरिन, हिपेरिन। तो इसका आंसर चौदह का आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या? बी फॉर बॉम्बे, यानी कि हीमो, हीमोग्लोबिन किसका यौगिक है? ए, प्रोटीन का। ओके, तो ये सब देख लीजिएगा, ये खून का रंग लाल क्यों होता है? हीमोग्लोबिन के कारण। और हीमोग्लोबिन में कि, हीमोग्लोबिन किसका यौगिक है? तो इसका आंसर क्या है? बी फॉर बॉम्बे, प्रोटीन के कारण। ओके, उसके बाद देखिए, प्लेट प्लेटलेट्स की मृत्यु कहाँ होती है? यकृत, प्लीहा, ऑप्शन देख रहे हैं, ए में यकृत है, बी में प्लीहा है, सी में वृक्क है और सी में अग्नाशय है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पंद्रह का क्या हो जाएगा? बी, यानी कि प्लीहा। प्लेटलेट्स का जो मृत्यु होता है वो कहाँ होता है? प्लीहा में होता है। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रक्त का कितना प्रतिशत भाग प्लाज्मा होता है? तो इसका ऑप्शन देखते हैं, पैंतीस परसेंट, बी पैंतालीस परसेंट, सी साठ परसेंट और डी पैंसठ परसेंट। तो इसका सोलह का आंसर क्या हो जाएगा? तो सोलह का आंसर हो जाएगा सी फॉर चेन्नई, यानी कि सिक्सटी परसेंट। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ब्लड बैंक कौन कहलाता है? ये ऑप्शन क्या है? प्लीहा, यकृत, अग्नाशय, वृक्क। तो क्या होगा इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन सत्रह का क्या हो गया? ए फॉर अगला आगरा, यानी कि प्लीहा। ओके, ब्लड बैंक कौन कहलाता है? तो प्लीहा, ए फॉर आगरा। एकदम मतलब आप लोग सही सही आंसर दीजिएगा, मन में सोचिएगा, क्योंकि सब बहुत दिन से पढ़े हुए, आज की नहीं, ये ग्रुप डी का पेपर कब 2019 में ही भरे थे, तो तब से बैठे नहीं ना थे, तो अध्ययन तो कर ही रहे होंगे सब। और ये सामान्य विज्ञान जानते हैं कितना इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आरबीसी का कब्रिस्तान कौन कहलाता है? तो आरबीसी का जो कब्रिस्तान है कौन कहलाता है? इसका ऑप्शन देखते हैं, ए, ए में यकृत, बी में अग्नाशय, सी में वृक्क, वृक्क, वृक्क और सी में प्लीहा। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? आंसर इसका अठारह का आंसर हो जाएगा क्या? डी, यानी कि डी फॉर दिल्ली प्लीहा। आरबीसी का कब्रिस्तान किसे कहते हैं? प्लीहा को कहते हैं। ओके, उसके बाद देखिए, ब्लड बैंक में रक्त कितने डिग्री फ़ारेनहाइट पर सुरक्षित रखा जाता है? तो ब्लड बैंक में कितने डिग्री फ़ारेनहाइट, फ़ारेनहाइट क्या है? टेम्परेचर, टेम्परेचर का जो है ए, मतलब यूनिट इसे फ़ारेनहाइट, सेल्सियस और केल्विन में मेजर किया जाता है। ओके, तो ये 19 का आंसर क्या हो जाएगा? 19 का आंसर हो जाएगा बी, यानी कि 40, B for Bombay, forty degree Celsius. Okay, next question देखते हैं। रक्त समूह का खोज किसने किया था? ए, ए इसका ऑप्शन देखते हैं, ए वीनर, बी वीडर और सी टैटम और डी लैंडस्टीनर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा डी फॉर दिल्ली, यानी लैंडस्टीनर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रक्तचाप का कौन नियंत्रित करता है? तो इसका ऑप्शन देखते हैं, एड्रीनल ग्रंथि, पिट्यूटरी ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि और डी डी वृक्क। तो इसका क्या हो जाएगा ऑप्शन, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका ए फॉर आगरा, एड्रीनल ग्रंथि हो जाएगा। ओके, तो रक्तचाप का कौन नियंत्रित करता है? एड्रीनल ग्रंथि। चलिए एक बार रिवीजन कर लेते हैं। जैसे बीस का रक्त समूह का खोज किसने किया? तो रक्त समूह का खोज इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी लैंडस्टीनर किया था। ओके, उसके बाद देखिए ब्लड बैंक में रक्त कितने डिग्री फ़ारेनहाइट पे सुरक्षित रखा जाता है? तो इसका 19 का क्या हो जाएगा आंसर? इसका हो जाएगा बी, यानी कि 40 डिग्री फ़ारेनहाइट पे। आरबीसी का कब्रिस्तान कौन कहलाता है? तो इसका आरबीसी का कौन कौन कहलाता है? इसका आंसर हो जाएगा डी प्लीहा। उसके बाद देखिए blood bank blood bank blood bank कौन कहलाता है? तो इसका आंसर सत्रह का क्या आंसर हो जाएगा? ए फॉर आगरा, यानी कि प्लीहा। इसका भी आंसर देखिए आरबीसी का कब्रिस्तान कौन कहलाता है? तो अठारह का आंसर क्या हो जाएगा? डी, यानी कि प्लीहा। और ब्लड बैंक कौन कहलाता है? तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा? सत्रह का ए फॉर आगरा प्लीहा। ओके, उसके बाद देखिए रक्त का कितना प्रतिशत भाग प्लाज्मा होता है? तो सोलह का आंसर क्या हो जाएगा? सोलह का आंसर हो जाएगा आपका सी फॉर चेन्नई, यानी साठ परसेंट। ओके, उसके बाद प्ले, प्लेटलेट्स की मृत्यु कहाँ होती है? तो पंद्रह का क्या हो जाएगा? पंद्रह का आंसर हो जाएगा बी फॉर बॉम्बे प्लीहा में। ओके, पंद्रह का क्या होगा? बी फॉर बॉम्बे प्लीहा में। उसके बाद चौदह देखिए हीमोग्लोबिन किसका यौगिक है? तो इसका चौदह का answer B for Bombay protein का। इसके बाद खून का रंग किसके कारण? तो ये तो जानते हैं हीमोग्लोबिन के। जीन कहाँ अवस्थित रहता है? तो बारह का आंसर क्या हो जाएगा? बारह का आंसर ए फॉर आगरा गुणसूत्र में होता है। उसके बाद देखिए सबसे पहले जीन शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो इसका ग्यारह का क्या हो जाएगा? सी ए, जो जोहानसन किया था। उसके बाद अनुवांशिकी शब्द का उच्चारण सर्वप्रथम किसने किया था? तो इसका दस का आंसर क्या हो जाएगा? डी यानी वाटसन किया था। नौ का क्या हो जाएगा? नौ का ए हो जाएगा, यानी क्या कहता है? विकास का सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो इसमें A for Agra Charles Darwin किया था। नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने दिया था? तो आठ का आंसर क्या हो जाएगा? C C for Chennai Darwin. और उसके बाद जड़त्व के नियम की खोज किसने किया था? तो जड़त्व का सात का आंसर क्या हो जाएगा? डी, यानी कि गैलीलियो। ओके, गैलीलियो। उसके बाद देखिए equal to M C square का समीकरण किसने की, ए, दिया था? तो इसका छह का आंसर क्या हो जाएगा? छह का आंसर डी फॉर आइंस्टीन दिया था। ओके, ये तो सब जानते हैं। उसके बाद गैसों का विसरण का नियम किसने प्रतिपादन किया था? तो पाँच का आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, ग्राहम। उसके बाद रसायन विज्ञान का जनक कौन है? तो रसायन विज्ञान का जनक कौन है? इसका आंसर चार का क्या हो जाएगा? तो सी यानी लेवोजियर। ओके, उसके बाद तीन का वनस्पति विज्ञान का जनक, तो इसका तीन का आंसर क्या हो जाएगा? डी फॉर दिल्ली थियोफ्रेस्टस। उसके बाद चिकित्सा शास्त्र का जनक कौन है? दो का आंसर क्या हो जाएगा? ए फॉर आगरा हिपोक्रेटस। उसके बाद जीव विज्ञान का जनक कौन है? तो ये सब जानते हैं अरस्तु। ओके, तो यही है और हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट सीरीज में। नेक्स्ट सीरीज में भी बीस से पच्चीस में दो तीन मिनट ज़्यादा लग गया क्योंकि शुरू शुरू में आपको बताना था जी कैसे क्या है। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक लाइक भी कीजिएगा और अपने दोस्तों के भी शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी वीडियो पर जो ये हम बता रहे हैं ना, ये 25 नंबर, ये कहीं दूर नहीं, आपको हम 25 में 25 दिलवा के रहेंगे। मैक्सिमम से मैक्सिमम एक दो क्वेश्चन इधर फंसाएगा, 25 में 22 23 ऐसे हम दिलवा के रहेंगे। ओके, चलिए धन्यवाद, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। ओके।